हे दोस्तों, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे market value और book value में क्या डिफरेंस होता है और साथ ही इसके अलावा वैल्यू की क्या क्या characteristics होती है उन्हें भी हम इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। और साथ ही वीडियो के एंड में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो अब हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं कि market value और book value में क्या डिफरेंस होता है और इसे समझने के बाद हम क्या समझेंगे, जो वैल्यूज होती है उनकी क्या क्या characteristics होती है उन्हें हम इसके बाद समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं market value और book value में डिफरेंस। तो सबसे पहला डिफरेंस हम देख लेते हैं उसके डेफिनेशन के बेसिस पे। तो market value को हम कैसे डिफाइन करेंगे? Market value is the current prevailing price for an asset in the market place. तो ये मैंने आपको मेरे लास्ट वीडियो में भी समझाया था। तो अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा जिसमें हमने सारे Types of Value समझे थे, तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने मिल जाएगी, तो आप वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हो। तो market value को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Market value किसी भी प्रोडक्ट की वो करंट वैल्यू होती है जो एक ओपन मार्केट में एक करंट टाइम पे शो होती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारा कोई मार्केट ओपन हो रहा है और उसके करंट टाइम पे उस प्रोडक्ट की जो वैल्यू रहेगी उसी वैल्यू को हम क्या बोलेंगे, उसकी market value. जैसे बहुत सारी चीज़ें होती है, गोल्ड, कोई प्रोडक्ट, कोई प्रॉपर्टी या कोई एक्सेसरीज रहती है जिनकी वैल्यू में डेली फ्लक्चुएशन आता है, जैसे हमारे मार्केट में ट्रेंड चलते हैं उसके बेसिस पे। तो उस करंट टाइम पे उस प्रोडक्ट की जो वैल्यू रहती है ओपन मार्केट में उसी को हम बोलते हैं उसकी market value. नेक्स्ट हम समझ लेते हैं book value. तो book value को हम कैसे डिफाइन करेंगे? It is the amount of property shown in the books after allowing necessary depreciation year wise. यानी जो हमारी कोई प्रॉपर्टी है उसका जो ओरिजिनल कॉस्ट है उसमें से year wise depreciation cost deduct करने के बाद जो उसकी वैल्यू बचती है उसी वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, book value. तो आपको समझ में आ गया book value कैसे बोलते हैं, इसे मैंने आपको डिटेल में समझाया था मेरे लास्ट वीडियो में। अब नेक्स्ट डिफरेंस देख लेते हैं हम फिक्स्ड अप के बेसिस पे, यानी जो वैल्यू होती है उसे कौन फिक्स करता है। This value is fixed up by purchaser, यानी जो वैल्यू होती है वो कौन फिक्स करता है, परचेसर। फॉर एग्जांपल के लिए कोई प्रोडक्ट है उसका डिमांड बढ़ रहा है और उसको परचेस करने वाले बहुत ज़्यादा है, तो उस केस में क्या होगा, उसकी जो market value है वो बढ़ जाएगी। तो इसे कौन फिक्स करता है, परचेसर। तो ये आपको समझ में आ गया market value को कौन फिक्स करता है, परचेसर। नेक्स्ट है book value. तो book value किसके ऊपर डिपेंड रहती है, डिप्रिसिएशन रेट के ऊपर। तो उसे फिक्स भी कौन करेगा, डिप्रिसिएशन। यानी जो हमारा डिप्रिसिएशन रेट रहेगा उसे पे क्या होगा, book value फिक्स्ड होगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए कोई प्रॉपर्टी है और उसका ओरिजिनल कॉस्ट क्या है वन थाउजेंड रुपीज़ और उसका ईयर वाइज डिप्रेशन क्या हो रहा है हंड्रेड रुपीज़। तो एक ईयर में उसका कितना डिप्रेशन हुआ हंड्रेड रुपीज़, तो वन थाउजेंड माइनस हंड्रेड कितना आया नाइन हंड्रेड रुपीज़। यानी वन ईयर बाद उसकी जो book value हो गई वो कितनी हो गई नाइन हंड्रेड रुपीज़। उसी टाइप से वो कंटिन्यू रहेगा और उसका जो रेट ऑफ डिप्रिसिएशन है उससे क्या होगा, उसकी वैल्यू कम होती जाएगी। तो ये आपको समझ में आ गया book value को कौन फिक्स करता है, रेट ऑफ डिप्रिसिएशन। नेक्स्ट है फ्लक्चुएशन, यानी उतार चढ़ाव या वेरिएशन। तो market value, the value may be higher during the subsequent year due to increase of price index. तो जो वैल्यू होती है किसी भी प्रोडक्ट की इन market value तो जो market Value होती है वो हायर हो सकती है in case of increase of price index. अगर यानी प्रोडक्ट का प्राइस इंडेक्स बढ़ रहा है तो उसकी जो market Value है वो भी बढ़ेगी, लेकिन जो book value होती है वो कभी हायर नहीं होती है, वो प्राइस इंडेक्स पर डिपेंड नहीं करती है। वो किस पर डिपेंड करती है? Rate of depreciation. जो book value होती है वो हर साल कम होती जाती है उसके डिप्रिसिएशन के अकॉर्डिंग। तो जो book value होती है वो हायर नहीं हो सकती है in subsequent year due to increase of price index. Price index के बढ़ने पर book value हायर नहीं होती है, लेकिन जो market Value होती है वो हायर होती है प्राइस इंडेक्स के बढ़ने पर। अब नेक्स्ट डिफरेंस देख लेते हैं हम कंसिस्टेंसी के बेसिस पे। The value may be constant for period. जो market Value होती है वो किसी पीरियड के लिए कांस्टेंट हो सकती है, लेकिन जो book value है वो कांस्टेंट नहीं हो सकती है, क्योंकि वो किस पर डिपेंड करती है? रेट ऑफ डिप्रिसिएशन। जिससे क्या होता है, जो book value होती है वो ग्रेजुअली फॉल होती है। Book value के केस में आपको कोई कंसिस्टेंसी देखने नहीं मिलती है, उसमें ग्रेजुअली फॉल आपको देखने मिलेगा, लेकिन जो market Value है वो कुछ टाइम के लिए कंसिस्टेंट हो सकती है। नेक्स्ट डिफरेंस देख लेते हैं हम applicable. This is applicable for any type of property. तो जो market Value होती है वो सभी टाइप की प्रॉपर्टी के लिए एप्लीकेबल होती है। हर प्रॉपर्टी की अपनी एक market Value होती है, और जो book value होती है वो किस टाइप की प्रॉपर्टी के लिए एप्लीकेबल होती है, जैसे हमारा कोई लैंड हो गया, स्टील, कॉपर, गोल्ड या कोई बिल्डिंग का स्ट्रक्चर। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर आपने कोई मोबाइल परचेस किया है अभी, तो मोबाइल परचेस करने के एक ईयर बाद उस मोबाइल की कीमत वही नहीं रहेगी जिसमें आपने परचेस किया था। अगर आप उस मोबाइल को सेल करना चाहोगे तो उस मोबाइल की जो प्राइस आएगी वो कम आएगी, जितने में आपने परचेस किया था उससे कम प्राइस में आप उसे सेल करोगे। तो इसमें क्या आ रहा है, उसका रेट ऑफ डिप्रिसिएशन आ रहा है, यानी उसकी book value क्या हो गई, कम हो गई। तो जो book value होती है वो इन चीज़ों के लिए एप्लीकेबल होती है, यानी जिन चीज़ों का हम ओन करते हैं, जो हमने खरीद लिए, जो सेकेंड हैंड प्रोडक्ट हो जाते हैं, उन्हीं के ऊपर book value एप्लीकेबल होती है। नेक्स्ट है कंसिडरेशन। तो जो market Value होती है वो वैल्यूएशन के लिए कंसिडर की जाती है, और जो book value होती है वो किसी कंपनी की अकाउंट बुक में कंसिडर की जाती है। Market Value हमारे वैल्यूएशन में कंसिडर की जाती है और book value किसी कंपनी के अकाउंट बुक में कंसिडर की जाती है। नेक्स्ट है डिपेंडेंट के बेसिस पे। तो जो market Value होती है वो डिपेंड करती है force of demand and supply, development of area, लेकिन जो book value होती है वो डिमांड और सप्लाई और डेवलपमेंट एरिया पे डिपेंड नहीं करती है। अगर हमारे प्रोडक्ट की कोई डिमांड बढ़ेगी तो उसकी सप्लाई भी बढ़ेगी, और अगर हमारा कोई एरिया है जिसमें डेवलपमेंट होता है तो उस केस में क्या होता है, उसकी जो market Value है वो इंक्रीज हो जाती है, यानी उसमें वेरिएशन आता है। लेकिन book value के केस में आपको ये देखने नहीं मिलेगा। Book value पे ना कोई डिमांड और सप्लाई अप्लाई करती है, ना कोई डेवलपमेंट अप्लाई करता है, उस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है और ना book value उस पर डिपेंड करती है। तो ये आपको समझ में आ गया market Value और book value में क्या डिफरेंस होता है। Market Value हमारे प्रोडक्ट के करंट टाइम में ओपन मार्केट में जो वैल्यू होती है उसे market Value बोलते हैं, और जो book value होती है वो किसी प्रॉपर्टी के ओरिजिनल कॉस्ट में से उसका डिप्रेशन कॉस्ट निकालने के बाद जो वैल्यू आती है उसी को हम बोलते हैं book value. Market Value को परचेसर फिक्स करता है और book value को रेट ऑफ डिप्रेशन फिक्स करता है। Market Value हायर हो सकती है जब प्राइस इंडेक्स हाई होगा, लेकिन जो book value है वो हमेशा लोअर ही रहेगी, चाहे प्राइस इंडेक्स हाई क्यों ना हो जाए, फिर भी उसकी वैल्यू लोअर रहेगी, क्योंकि वो किस पर डिपेंड करती है, रेट ऑफ डिप्रिसिएशन पे। जो कंसिस्टेंसी है वो market Value में आपको देखने मिलेगी, लेकिन book value में आपको कंसिस्टेंसी नहीं देखने मिलेगी। एप्लीकेबल जो market Value होती है वो किसी भी टाइप की प्रॉपर्टी के लिए एप्लीकेबल होती है, लेकिन जो book value होती है ओनली सेकेंड हैंड प्रोडक्ट के लिए ही एप्लीकेबल होती है। जिस प्रोडक्ट को हमने परचेस कर लिया है, ओन कर लिया है, उसके बाद अगर हमें उसे सेल करना है उस टाइप की प्रोडक्ट पे ही book value एप्लीकेबल होती है।
कंसिडरेशन, जो market Value होती है उसे वैल्यूएशन के लिए कंसिडर किया जाता है और जो book value होती है उसे किसी कंपनी के अकाउंट्स बुक में कंसिडर किया जाता है। डिपेंडेंट, जो market Value होती है वो demand and supply and development of area पर डिपेंड करती है, उसकी वजह से क्या होता है market Value में आपको वेरिएशन देखने मिल सकता है। लेकिन जो book value होती है वो डिमांड एंड सप्लाई और एंड डेवलपमेंट ऑफ एरिया पे डिपेंड नहीं करती है, इसलिए आपको book value में कोई वेरिएशन देखने नहीं मिलेगा। तो ये आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं characteristics of values. तो हम समझ लेते हैं अब इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है वैल्यूज की। There are following characteristics of values as follow. तो जो हमारी वैल्यू की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है उन्हें हम समझ लेते हैं। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, value of a property is amount of money which can be obtained any time when a property is put for sale. यानी किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू वो अमाउंट या मनी है जब हम किसी प्रॉपर्टी को किसी टाइम पे सेल कर रहे हैं तो उस टाइम पे उस प्रॉपर्टी के लिए जो अमाउंट दिया जाएगा वही क्या हो जाएगा, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू। तो ये आपको समझ में आ गया किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या होगी। Next, value changes place to place. जो किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो प्लेस टू प्लेस चेंज होगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए किसी प्रॉपर्टी की किसी स्टेट में जो वैल्यू है वो आपको अदर स्टेट में उससे कम या ज़्यादा देखने मिल सकती है। अगर किसी प्रोडक्ट की वैल्यू एक कंट्री में ज़्यादा है तो वहीं पे आपको दूसरी कंट्री में उस प्रोडक्ट की वैल्यू कम या उससे ज़्यादा भी देखने मिल सकती है। तो जो वैल्यू होती है वो प्लेस टू प्लेस चेंज होती है। Next, value of a property depends on various factors such as life of property, location, age, returns from property etcetera. जो हमारी प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू किस पर डिपेंड करती है, प्रॉपर्टी की लाइफ क्या है, उसकी लोकेशन क्या है, उसे कितना टाइम हो गया है और उस प्रॉपर्टी से हमें कितना रिटर्न मिलता है, उस पर कितना डेवलपमेंट है, उसका शेप और साइज क्या है एसेट्रा। इन सभी चीज़ों पे क्या करती है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू डिपेंड करती है। Next, value of a property gets affected due to war, riots and recession in economy. यानी जो प्रॉपर्टी की वैल्यू होती है वो किसी वॉर, राइट्स या और कोई अबनॉर्मल कंडीशन की वजह से क्या होता है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू अफेक्ट हो सकती है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू में आपको वेरिएशन देखने मिल सकता है। Next, value of a property can be raised by maintaining it in good condition. हम किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हैं अगर हम उस प्रॉपर्टी को अच्छे से मेंटेन करके रखें और उसको और ज़्यादा फेचिंग बनाए तो क्या होगा, उस केस में उस प्रॉपर्टी की वैल्यू इंक्रीज हो सकती है। Next, value can be classified as market value, book value, salvage value, scrap value etcetera. यानी जो वैल्यू होती है किसी भी प्रॉपर्टी को उसे हम डिफरेंट टाइप से क्लासीफाइड कर सकते हैं। उसके कौन कौन से टाइप होते हैं, market value, book value, salvage value, scrap value और कौन कौन से होते हैं इसके अलावा speculative value, monopoly value, potential value, taxable value, rentable value etcetera. इतने टाइप्स की वैल्यू होती है। Next, value of a property changes according to law of demand and supply. जो हमारी प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो चेंज हो सकती है according to demand and supply के। अगर किसी लोकेशन पर डिमांड बढ़ती है तो उस केस में क्या होगा, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू में आपको इंक्रीमेंटल देखने मिलेगा। लेकिन अगर किसी लोकेशन पे डिमांड और सप्लाई कम होती है तो उस केस में क्या होगा, आपको उस प्लेस पे उस प्रॉपर्टी की वैल्यू में डिक्रीज आपको देखने मिलेगा। तो ये आपको समझ में आ गया जो प्रॉपर्टी की वैल्यू होती है वो चेंज हो सकती है अकॉर्डिंग टू डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे। तो ये आपको समझ में आ गया जो हमारी वैल्यूज होती है उनकी क्या क्या मेन characteristics होती है, ये आपको समझ में आ गया। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही।
तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया। तो अगर वीडियो आपको समझ में आया और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना ताकि उन तक भी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.